Hello guys, welcome back to cricket with Sachin Bora. Guys, tennis player के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, लेकिन आपने ये ध्यान से करना है और सोच समझ के करना है। कुछ चीज़ें मैं आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें बताऊंगा और क्या होगा फ्यूचर में। मैंने दो या तीन साल पहले एक दो वीडियो बना रखे हैं मैंने इसी के ऊपर कि आने वाले समय में टेनिस प्लेयर के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी आ सकती है और वो अपॉर्चुनिटी आ चुकी है। जैसे आपने सोशल मीडिया में बहुत ट्रेंड देखा होगी ISPL यानी Indian street premier league, जो कि एक बहुत बड़ा टूर्नामेंट होने वाला है इस कंट्री का टेनिस के ऊपर। लेकिन कुछ सावधानियां बरतनी है। मेरा वीडियो हो गया है लेट, इसलिए लेट हुआ है गाइस क्योंकि मैं कभी भी वीडियो जल्दीबाजी में और गलत झूठा कभी नहीं बनाता हूँ, इसलिए सोच समझ के पूरा जांच करने के बाद बनाता हूँ, क्योंकि मेरे जो सब्सक्राइबर हैं, मेरे जो फ्रेंड्स हैं, वो धोखा न खाए। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लीग हैं, लेदर बॉल में, सीजन बॉल में भी बहुत सारे लीग हैं, फेक हैं, यानी आपसे पैसा वसूलते हैं और आपको सिलेक्शन भी कराते हैं, मैच भी खिलाते हैं, लास्ट में आपका कुछ नहीं होता, आपका पैसा बर्बाद हो जाता है। और ऐसा मैं कभी नहीं चाहता हूँ। आपने देखा होगा कभी भी मैं गलत इन्फॉर्मेशन नहीं देता हूँ, तो इसलिए मैं लेट हो गया। इसकी जो रजिस्ट्रेशन डेट थी वो 20 दिसंबर को थी, जो कि चली गई है। लेकिन आने वाले अगले साल में, अगले पूरा एक साल आपके पास अगले साल के लिए तैयारी करने के लिए। लेकिन इस चीज़ के बारे में पूरा एक बार सच समझ लो। बहुत सारे क्या लगभग ऑलमोस्ट सभी लोग बोल रहे हैं कि ये बीसीसीआई करा रहा है, जबकि बीसीसीआई नहीं करा रहा है। बीसीसीआई tennis cricket नहीं करा रहा है। इसमें Ravi shastri जी हैं, Amitabh Bachchan जी हैं, Akshay Kumar जी हैं, ऋतिक रोशन है, साउथ से Ram Charan जो सुपरस्टार हैं साउथ के वो हैं, और भी बहुत सारे इन्वॉल्व हैं इसमें। बीसीसीआई के बहुत सारे जो प्लेयर्स हैं या कोचेज़ हैं, फॉर्मर जो प्लेयर रहे हुए हैं, वो सारे इसमें इन्वॉल्व हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये बीसीसीआई करा रही। बीसीसीआई अगर जब भी ये लीग कराती है कोई भी लीग, तो वो नोटिफिकेशन जारी करती है कि भाई हम लीग करा रहे हैं। लेकिन ये टेनिस का ये फेक नहीं है, ये आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। बहुत आने वाले फ्यूचर में, मैंने दो साल पहले के वीडियो में बताया था कि बहुत बड़े लेवल में टूर्नामेंट चलेंगे आगे, क्योंकि मोस्टली लोग मिडिल क्लास से, अगर आज की तारीख में कोई रजिस्ट्रेशन करता है, अगर इसकी फ़ीस थोड़ी बहुत होती है, अगर सभी लोग जितने टेनिस के प्लेयर हैं वो रजिस्ट्रेशन करते हैं, न जाने करोड़ों के ऊपर इसका जो पैसा है वो जनरेट होगा। तो इसीलिए जो है अभी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं ऋतिक रोशन, Amitabh Bachchan, ये आ, ये लोगों ने, ये इनकी खुद की टीमें हैं। अभी तक इस चीज़ का कोई कंफर्म नहीं हुआ टीम किसकी है। ये ज़रूर इन्वॉल्व हैं। वो क्या होता है कि किसी चीज़ को प्रमोट करने के लिए बड़े प्लेयर्स को या बड़े सेलिब्रिटी को लाया जाता है कि लोगों को विश्वास हो कि ये सही है, लीग सही है। लेकिन होगा क्या मैं आपको बताता हूँ। देखो, अगर आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, बताया जा रहा है कि फ़ीस भी बहुत ज़्यादा है इसकी रजिस्ट्रेशन की फ़ीस, जबकि अगर कोई बीसीसीआई कभी ट्रायल लेती है, बीसीसीआई पहले तो पैसा लेती ही नहीं है, अगर लेगी तो कहीं पे 100 200 ज़्यादा से ज़्यादा 500 रुपये फ़ीस लेगी आपसे रजिस्ट्रेशन का, इससे ऊपर नहीं होता है। लेकिन इसके बारे में मुझे एकदम कंफर्म नहीं है, सभी लोगों से हवा चल रही कि बहुत ज़्यादा पैसा लिया जा रहा है रजिस्ट्रेशन के लिए, क्योंकि उनको पता है India में अनगिनत प्लेयर हैं टेनिस के और सभी चाहते हैं कि मैं बड़े लेवल में पहुंचूं। इतना आसान नहीं होगा। आपने अगर इस इसमें ट्रायल में गए, लगभग मैं आपको डिटेल बताता हूँ, साढ़े तीन सौ लोग सेलेक्ट किए जाएंगे टोटल, साढ़े तीन सौ फर्स्ट जो राउंड होगा, और उसके बाद लास्ट जो सेकंड राउंड होगा उसके बाद ओनली 96 प्लेयर जो है टीमों के लिए सेलेक्ट किए जाएंगे। टीमें इसमें हैं Mumbai है, bangaluru है, श्रीनगर है, Hyderabad है, Kolkata है, Chennai है। इतनी टीमें बनाई जाएंगी। इन टीमों में आपस में मैच होंगे। उससे पहले जो 96 जो प्लेयर सेलेक्ट होंगे उनमें उनका ऑक्शन होगा। ऑक्शन में जैसे IPL की बोली लगती है, हो सकता है कोई आपको 2 लाख में खरीदे, 5 लाख में खरीदे, हो सकता है 10 लाख भी पहुंच जाए। तो अब ये इसका एकदम क्लियर नहीं हुआ है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि आने वाले फ्यूचर में, ये तो स्टार्ट है, जैसे ये साल ये लीग स्टार्ट होगा, इसमें कितना ज़्यादा लोग इंटरेस्ट लेते हैं, कितने कितने दर्शक इसमें देखने के लिए आते हैं और टीवी में कितना ज़्यादा लोग इसको देखते हैं, उसके ऊपर डिपेंड करेगा। क्योंकि जैसे देखो, पैसा कोई अपनी जेब से कोई पैसा नहीं देता आपको। जो एडवर्टाइजमेंट टीवी में आता है या जो लोग बाहर से स्पॉन्सरशिप करते हैं, एडवर्टाइजमेंट देते हैं, वही पैसा प्लेयर्स को दिया जाता है। ऐसा नहीं कि कोई अपनी जेब से देगा। पहले तो रजिस्ट्रेशन आपका होगा, रजिस्ट्रेशन में बहुत ज़्यादा पैसा जाएगा, क्योंकि जितने सेलिब्रिटी अगर आपको आपके सामने आ रहे तो उनको भी पैसा देना है इन्होंने, जो ये करा रहे, जो भी ऑर्गेनाइजेशन कमेटी है, इन्होंने आपको पैसा देना है, उनको पैसा देना है, और आपको जो प्लेयर्स हैं उनको भी देना है। बाकी अगर अच्छा स्पॉन्सरशिप मिलता है, यानी एडवर्टाइजमेंट बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तब जाके ये आने वाले फ्यूचर में बहुत बड़ा लीग बन सकता है। इसीलिए ये साल कैसा जाता है, ये साल के पूरे मैचेस आप देखो, अगर इसका रिस्पॉन्स ज़बरदस्त आता है तो आप तैयारी शुरू कर दो। जैसे बेसिक लेवल से मैंने टेनिस के ऊपर भी सारे वीडियो बना रखे हैं, हर शॉट के ऊपर, हर उसके ऊपर, बॉलिंग के ऊपर, बैटिंग के ऊपर, हर छोटी छोटी टिप्स क्या मिस्टेक करता है, सब मेरे चैनल के अंदर वीडियो मिलेंगे। आप प्रॉपर तैयारी स्टार्ट कर दो। और बहुत सारे ये भी बोल रहे हैं, पहले तो मैं इसके बारे में क्लियर कर दूँ, आप तैयारी स्टार्ट कर दो, क्योंकि अगर एक अच्छे लेवल का टेक्निक के साथ अगर आप ये tennis cricket खेलेंगे तो आपका आगे चल के सिलेक्शन होना तय है। अदरवाइज देखो, मैं बता रहा हूँ, कम से कम लाख दो लाख लोग इसमें रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसमें से मात्र साढ़े तीन सौ, उसके बाद लास्ट में नाइन्टी सिक्स प्लेयर, यानी इतने लाख लोगों में से छियानवे लोगों में सेलेक्ट होना बहुत ही ना के बराबर है। वैसे भी आपने देखा होगा India में बहुत बड़े बड़े लेवल में टेनिस के टूर्नामेंट चलते हैं और वो बड़े बड़े प्लेयर्स, पहले तो उन्हीं का सिलेक्शन होगा, मैं तो क्लियर बता रहा हूँ। वो बड़े बड़े प्लेयर्स हैं, आपने tennis cricket देख, देखते रहते होंगे, उनका सिलेक्शन पहले होगा, उसके बाद कहीं हम लोगों का नंबर पड़ेगा जो छोटे मोटे हैं, वो भी बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आप हैं तो, क्योंकि पैसा भी वेस्ट हो सकता है इसलिए बोला हूँ। लेकिन अगर ये लीग अच्छा चलता है तो आप फ्यूचर के लिए तैयारी कर सकते हैं, अपना घर में नेट सेटअप करके एकदम तैयारी कर सकते हैं। और दूसरी बात, बहुत सारे ये लोग बोल रहे हैं कि इस लीग के बाद आपको India टीम में सेलेक्ट किया जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। tennis cricket खेल के आप India की टीम के लिए वो सपने बिल्कुल छोड़ ही देना, वो कभी पॉसिबल नहीं हो सकता। ये सिर्फ टेनिस है, टेनिस के लिए ही ये जो लीग चले हैं, सिर्फ टेनिस ही चलेंगे। जैसे IPL में बोली लगती है, IPL के टूर्नामेंट चलते हैं, वैसे टेनिस के चलेंगे। कुछ लोग एक फेक न्यूज़ दे रहे हैं यूट्यूब के अंदर कि पहले ये वाला होगा, टेनिस का होगा, फिर इसमें से जो अच्छे प्लेयर सेलेक्ट होंगे वो India की टीम में जाएंगे, यानी लेदर वाला टेनिस सीजन बॉल का Cricket खेलेंगे। ऐसा नहीं है, यहाँ से आप वहाँ नहीं पहुँचेंगे, आप सिर्फ टेनिस के ही प्लेयर बने रहेंगे। आने वाले समय में बड़े लेवल के टूर्नामेंट चलेंगे, फिर छोटे लीग चलेंगे, बड़े लीग चलेंगे, फिर इस तरह के बड़े लीग चलेंगे जिसमें आपको एक अच्छा खासा पैसा मिलेगा, आपकी पॉपुलैरिटी बनेगी, बहुत सारा चीज़ हो सकता है। तो गाइज जो इस साल का लीग देख लो आप कैसा चलता है, इसी लीग के ऊपर अगर ये अच्छा चल गया, अच्छा जो रिस्पॉन्स आ गया, तो फिर आप अगले साल के लिए अभी से तैयारी स्टार्ट कर देना। गाइज मैं इतना ही बोलूँगा, मैं लेट हो गया उसके लिए सॉरी, क्योंकि 20 दिसंबर से इसका 20 दिसंबर से रजिस्ट्रेशन था, मुझे कंफर्म नहीं था कि भाई कहीं फेक तो नहीं है, डर लग रहा था कि वीडियो बनाऊं, आप लोगों को रजिस्ट्रेशन कर दो और आप लास्ट में फेक निकला तो मैं भी फंसूंगा, आपका भी पैसा जाएगा, आपको मेरे ऊपर से विश्वास उठ जाएगा। इसलिए एकदम कंफर्म होने के बाद ही मैं बताया आपको, मैं लेट हो गया, लेकिन फ्यूचर के लिए इस लीग जो चलेगा इसके बाद डिसाइड करना आपने। अगर अच्छा चलता है तो बिल्कुल दिल खोल के आप पूरा मेहनत करके लगे रहो, अगले साल आपका जो सिलेक्शन होगा, अगले साल में आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और अगले साल के लिए प्रिपरेशन कर सकते हैं। गाइस आज के लिए इतना ही। अगर आप लोगों का रिस्पांस अच्छा रहा, इससे रिलेटेड और भी मैं खबरें लाऊंगा, टेनिस में चैनल में जुड़े रहे और वीडियोस को फॉलो करें, वीडियोस को देखें, एक एक शॉट के ऊपर बना रखा, आपको बहुत ज़्यादा काम वो आएगा। आज के लिए इतना ही, thank you, धन्यवाद।